भारत में मास और अंडे की दिमांड कितनी ज़्यादा है ये तो आप जानते ही होंगे और ठंड के समय तो इन दो चीजों की दिमांड और भी ज़्यादा बढ़ जाती है. कम समय में ठीक ठाक पैसे निवेश करके कमाई करने का मुर्गी पालन व्यापार एक बहुत अच्छा विकल्ब है. और साथ ही मुर्गी पालन का सबसे बड़ा एक फाइदा ये भी है कि इसके लिए आपको अन्य बिजनेश की तरह काफी ज़्यादा राशी की जरूरत नहीं पढ़ती है. कम राशी की मदद से भी आप मुर्गी पालन की शुरुआत कर सकते हैं. किसान भाईयों, मुर्गी पालन में अच्छी कमाई करने के लिए जरूरी है कि आपकी मुर्गियों का स्वास्थे अच्छा हो. इसके लिए पर्याप मात्रा में पानी, विटामिन, प्रोटीन आदी की जरूरत होती है. बजार में मुर्गियों को खिलाने वाले कई तरह के आहार उपलब्ध हैं, जिसे आप खरीद कर उन्हें खिला सकते हैं. वहीं, जब मुर्गियां चूजे देती हैं तो चूजों को और तालीस घंटे बाद ही पहली खुराग दी जानी चाहिए. इसके अलावा, पीने के साफ पानी की व्यवस्था भी हमेशा रखनी चाहिए. मुर्गी पालन का मुख्यलाब यह है कि इसे शुरू करने के लिए ज्यादा राशी की आवश्यक्ता नहीं होती है. यदि आप 15-100 मुर्गी का पालन करने की योजना बना रहे हैं, तो इसके लिए आपको 50-1000 से लेकर 1,00,000 रुपे तक का मुनाफ़ा मिल सकता है. जी हाँ अगर आप कम समय में अच्छी खासी कमाई करना चाहते हैं, तो पोल्ट्री फॉर्मिंग में एक बहुत अच्छा विकल्ब माना जाता है. अभी के समय में बहुत से लोग इस बिजनेस में अपना हाथ आजमा रहे हैं और लाखों में कमाई कर रहे हैं. आप भी इतने रुपे कमा सकते हैं पर इसके लिए आपका ये जानना जरूरी है कि मुर्गी पालन का व्यापार कैसे शुरू किया जाता है. कई सरकारी योजनाओं के तहट इस व्यापार की शुरूरात करने पर आपको लोन और ट्रेनिंग भी जाती है, जिसका फाइदा उठा कर आप इस बिजनेस की बहुत आसानी से शुरूरात कर सकते हैं. वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दू कि अगर आपके पास बिजनेस शुरू करने के लिए बहुत ज़्यादा जगह नहीं है तब पर भी आप मुर्गी पालन का व्यापसाय शुरू कर सकते हैं. मुर्गी पालन कई चीजों के लिए किया जाता है जैसे कि इसके मास, पंख, खाद और अंडा. आपको बता दे कि प्रत्येक मुर्गी एक साल में 100-300 अंडे तक दे सकती है. वहीं निकले चूजे 5-6 महीने में अंडा देना शुरू कर देते हैं. ऐसे में इस व्यापार की शुरूआत करना आपके लिए भी फाइदे मन्द हो सकता है. तो चलिए बिना देरी कि ये वीडियो को शुरू करते हैं. जैसा कि आपको पता है अगर आप कोई व्यापार शुरू करते हैं तो उसमें आपको अच्छा खासा मेहनत करना पड़ता है. इसके साथ ही बिजनेस की शुरूआत करने से पहले आपके पास एक अच्छा सा बिजनेस प्लान होना बहुत जरूरी है. तब ही आप व्यापार में सफल हो सकते हैं. आपको बता दे कि अगर आप इसे बड़े स्तर पर शुरू कर रहे हैं तो आपको अच्छे खासे जगह की जरूरत पढ़ने वाली है. वही अगर आप इसे छोटे पैमाने पर शुरू कर रहे हैं तो आप अपने घर के अगल बगल के जगह पर इस बिजनेस की शुरूरात कर सकते हैं. अगर आप 100-200 मुर्गी को पाल रहे हैं तो 100-200 फीट जगह की आवश्यक्ता होती है. ऐसे में आप अपने अनुसार जगह के राय पर ले सकते हैं या फिर अगर आपके पास पहले से जगह या जमीन है तब तो कोई बात ही नहीं है. आम तोर पर इस बिजनेस की शुरूात शहर के उस जगह की जाती है जहां पर गाड़ी और लोगों का आना जाना बहुत कम रहता है. अगर आप गाउंब में कोई बिजनेस शुरू करने के लिए सोच रहे हैं और आपको बिजनेस आइडिया नहीं मिल रहा है तो मुर्गी पालन व्याफसाए गाउंब में शुरू करना भी एक बहुत अच्छा विकल्प होगा. क्योंकि गाउंब में ऐसे जगह की कमी बिल्कुल भी नहीं होती है. आपको बता दे कि मुर्गियों को खुले जगह में रखना बहुत ज्यादा आवश्यक होता है जिससे वो बिमारियों का शिकार नहीं होती है. इसके साथ ही बहुत सी जगह मुर्गी पालन व्यापार शुरू करने के लिए no objection certificate भी लेना पड़ता है बाकी कुछ permission के लिए आप अपने नजदी की नगर निगम में सभी जानकारी हासिल कर सकते हैं जब आप मुर्गियों के लिए शेड बना ले तो अब आपका काम है उन्हें कुछ जरूरी सुविधाय देना जैसे पानी की अच्छी व्यवस्था रखें जिस जगह मुर्गियां रहने वाली हैं वहाँ जमीन गिला ना हो वर्शा होने पर मुर्गियां बिल्कुल भी न भीन गया आदी शेड बनवाने में तो वैसे आपको बहुत ज्यादा खर्च नहीं आएगा पर आपको कोशिश करना है कि कम से कम रुपे खर्च करके अच्छा शेड बनाया जाए इसके साथ ही जगह का चुनाब करते वक्त आप इस बात का खास ध्यान रखेंगे कि आगे चल कर ट्रांस्पोर्टेशन में कोई भी दिक्कत न हो 2. मुर्गियों के प्रकार का चैन करें अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बतादू मुर्गिया तीन प्रकार की होती है इन में से आपको चैन करना होगा कि आप कौन सी मुर्गी का पालन करेंगे आप चाहे तो तीनों तरह की मुर्गियों का पालन कर सकते हैं, पर इसके लिए हो सकता है आपको ज्यादा जगर की आवश्यक्ता हो सबसे पहली होती है लेयम मुर्गी इस तरह की मुर्गी का इस्तेमाल अंडे के लिए किया जाता है जो 6 महीने में अंडे देने के लिए बिलकुल तयार हो जाती है वहीं इनकी उम्र की बात करें तो 15 महीने तक का इनका जीवन होता है दूसरी ब्राइल अ मुर्गी होती है जो की बहुत ही ज्यादा तेजी से बढ़ती है और मार्केट में इसकी डिमांड सबसे ज्यादा रहती है आप चाहे तो ब्राइल अ मुर्गी का पालन करके भी अपने बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं आखरी में आप सभी को पता होगा देसी मुर्गी होती है जो की महंगी आती है. अभी के समय में देसी मुर्गी बहुत ज्यादा कम दिखती है. इसका सबसे बड़ा कारण है इसका रेट पर इसके डिमांड में अभी भी बिल्कुल कमी नहीं आई है. तीन, चुजे की खरीदारी और उनके खाने का इंतजाम करें इस व्यापार में आगे तक जाने के लिए आपका अच्छे चुजे का चैन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आपको नहीं पता है कि अच्छे चुजे कैसे होते हैं तो इसके लिए आप किसी जानकार व्यक्ति को अपने साथ जरूर ले जाएं जब आप चुजे की खरीदारी करें वही चुजे खरीदते वक्त आप इस बात का खास ध्यान रखें कि उन्हें कोई भी तरह की बिमारी ना हो एक चुजे की कीमत 30-40 रुपे होती है आप अपने बजट के अनुसार जितने चाहे उतने चुजे खरीद सकते हैं चुजे की खरीदारी कर लेने के बाद अब आपको उन्हें चारा देना है चुजे की अच्छी विकास के लिए आप उन्हें अपने अनुसार अच्छा खाना दे सकते हैं अगर आपको नहीं पता है कि चूजे क्या खाते हैं तो इसके लिए भी आप जानकारी हासिल कर सकते हैं पानी के लिए आप जगह जगह बर्तन रखे और उसी में मुर्गियों तथा चूजे को पानी दें याद रखेगी पानी और बर्तन दोनों हमेशा साफ होने चाहिए बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि वो अपनी मुर्गियों को रात में खाना और पानी देते हैं आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है क्योंकि रात के समय में मुर्गियों तथा चूजे खाना नहीं खाते हैं जिससे उनका विकास नहीं हो पाता है मार्केट में आपको मुर्गियों के लिए कई तरह के खाने मिल जाएंगे आप अपनी जानकारी अनुसार ही सभी सामान की खरीदारी करें अबाती है सबसे जरूरी चीज और बो है अपने मुर्गियों तथा अंडे को मार्केट तक पहुँचाना जगह जगह अपनी मुर्गियों तथा अंडे को पहुचाने के लिए आपको अपने बिजनेस की अच्छी तरीके से मार्केटिंग करनी होगी और लोगों से संपर्ग बनाना होगा जैसा की मैंने आपको पहले बताया था की शादी, जनम दिन आदी अफसर पर मास और अंडे की बहुत ज़्यादा दिमान रहती है ऐसे में आपको मौके का फाइदा उठाना है और मुर्गियों तथा अंडे को बेचना है होलसेल में प्रत्येक अंडे पर 4-5 रुपे मिलते हैं, वहीं प्रत्येक मुर्गी की कीमत 60-80 रुपे तक की होती है वहीं आपको बता दें कि मुर्गियों को वजन के हिसाब से बेचा जाता है और यही कारण है कि जब मुर्गियों का पालन किया जाता है तो उन्हें अच्छा खाना दिया जाता है जिससे कि उन्हें वजन के समय अच्छा मुनाफ़ा मिले ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपने मुर्गे तथा अंडे को पहुंचाने के लिए आप शहर के सभी दुकांदार से संपर्थ कर सकते हैं अगर आपने उन्हें अच्छा ओफर दिया तो हो सकता है वो आपको ओडर दे दें और हमेशा आपसे ही अंडे तथा मुर्ग या लें 5. मुर्गी पालन से होने वाला लाब पोल्ट्री बिजनेस की शुरुआत करने के बाद अब आप सब के मन में जैसे बहार आ रहा होगा कि हम इस व्यापार से कितना ज्यादा कमाई कर सकते हैं तो मैं आपको बता दूँ ये बताना बहुत मुश्किल है कि आप कितनी ज्यादा कमाई कर पाएंगे क्योंकि ये बहुत हाद तक आप पर निर्भर करता है आप इस व्यापार की शुरुआत कितने बड़े या छोटे स्थर पर कर रहे हैं पर फिर भी आपकी जानकारी के लिए मैं अपने अंदाज से बताऊं तो पोल्ट्री फार्म शुरू करने के चार महीने बाद आप इससे 40,000 से 50,000 रुपे महीना का मुनाफ़ा आसानी से कमा सकते हैं वही यह कमाई समय के साथ साथ और भी ज्यादा बढ़ती जाएगी जब आप अपनी पूंजी निवेश करके अपने बिजनेस को और भी ज्यादा बढ़ाएंगे अगर आपको मेरे बताए हुए आकर से संतुष्टी नहीं हो रही है तो इसके लिए आप किसी नजदी की पोल्ट्वी फार्म के मालिक से जाकर सभी जानकारी हासिल कर सकते हैं और उनसे पता कर सकते हैं कि महीने के कितने रुपे कमाई जा सकते हैं आपको बता दे कि इस बिजनेस को शुरू करने के लिए कितने रुपे निवेश करना होगा तो ये बहुत हद तक आप पर निर्भर करता है कि आप इसे जगह किराये पर लेकर शुरू कर रहे हैं या आपनी खुद की जमीन पर अगर आप मुर्गी पालन का बिजनेस जगह किराये पर लेकर कर रहे हैं तो कोशिश करें की किराया बहुत ज्यादा ना हो तब ही आपकी जानकारी के लिए बता दू कि इस बिजनेस की शुरूआत करने के लिए आपको एक लाख रुपे से पांच लाख रुपे तक निवेश करना पर सकता है जो आप पर निर्भर करता है आप इसे कितने बड़े स्तर पर कर रहे हैं वहीं अगर आपके पास निवेश करने के लिए पैसे नहीं है तो मुर्गी पालन बिजनेस के लिए लोन भी ले सकते हैं सरकार इस तरह के बिजनेस को बहुत ज्यादा सहयोग भी करती है और मुर्गी पालन बिजनेस के लिए तो कई योजनाई भी हैं जिनका लाभ आप उठा सकते हैं आपको बता दे कि नेशनल बैंक ओफ एग्री कल्चर पोल्ट्री फॉर्म व्यवसाय की शुरुआत करने के लिए 75 प्रतिशत तक लोन दे रही है बस याद रखें कि आपके पास एक सही बिजनेस प्लान और अच्छी ट्रेनिंग होनी चाहिए ऐसे में इस बिजनेस की शुरुआत करना आपके लिए और भी ज्यादा आसान हो जाएगा लोन लेने के लिए आप अपने नजदीग के किसी भी बैंक में भी जा सकते हैं और सबसिडी वाले लोन के लिए आवेधन कर सकते हैं मुर्गी पालन व्यापार के लिए अच्छी ट्रेनिंग हासिल करने के लिए आप जिले के क्रिशी विग्यान के इंज में आवेधन कर सकते हैं वैसे तो पोल्ट्री फार्म का व्यापार बहुत ही फायदे मंद है और इसे कोई भी शुरू कर सकता है पर बिजनेस की शुरूआत करने से पहले आप इसके बारे में सभी जानकारी हासिल जरूर करने और बिना रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस के बिजनेस की शुरूआत ना करें दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जाना पोल्ट्री फार्म का बिजनेस कैसे शुरू करें या पोल्ट्री फार्मिंग का व्यापार कैसे शुरू करें उम्मीद करता हूँ आपको आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप वादा कीजिए कि आगे भी इसी तरह हमारे चैनल पर आते रहेंगे